वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट ज़रूर करिए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से मेरे चैनल पर स्वागत है और मैं हूं देवज्योति, आप देख रहे हैं ई आर देवनिकल। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप लोग जो internet पर ऐसे काफी सारे इमेजेस देखे होंगे, काफी सारे पोस्टर देखे होंगे जहां पर लिखा है कि सबसे ज्यादा यानी कि सबसे हाईएस्ट internet speed जो है वो NASA में है 91 जीबी पर सेकेंड, 91 गीगाबाइट्स पर सेकेंड। ये कहना है internet का, 91 गीगाबाइट्स पर सेकेंड ये जो है internet का कहना है। लेकिन जो NASA के तरफ से आया है वो 91 गीगाबिट्स पर सेकेंड है। Internet पर जो फैला है वो 91 गीगाबाइट्स। दोस्तों ये जो इमेजेस, जो पोस्टर जो जिन्होंने भी बनाए उनको ये नहीं पता होता अच्छे से कि गीगाबिट्स और गीगाबाइट्स का अंतर क्या होता है। दोस्तों स्मॉल जो बी होता है वो होता है गीगाबिट्स और वो छोटा होता है, और गीगाबाइट्स यानी कि जो बड़ा बी होता है वो होता है गीगाबाइट्स। गीगाबिट्स से गीगाबाइट्स जो होता है वो बड़ा होता है। तो दोस्तों आज तक जो है NASA खुद नहीं बताया कि हमारे पास जो है 91 गीगाबाइट्स पर सेकेंड है। उन्होंने जो है ये बताया कि हमारे पास 91 जीबी पर सेकेंड यानी कि 91 गीगाबिट्स पर सेकेंड ये है। अब दोस्तों मेन बात आता है कि ये जो 91 ये जो नंबर ये आया कहां से। दोस्तों NASA ने जो है 2013 के एंडिंग में एक एक्सपेरिमेंट किए थे, प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट, दो पॉइंट के बीच में। अब वो दो पॉइंट जो है उनको speed मिला था कि डाटा ट्रांसफर करने का जो speed है वो है 91 gigabits per second, not a gigabytes per second, जो कि internet पर फैला रहा है। ठीक है, तो ये पूरा पूरा का जो है गलत है। तो उनको दो पॉइंट के बीच में जो डाटा ट्रांसफर करने का जो speed है वो होता है 91 गीगाबिट्स पर सेकेंड। अब अगर दोस्तों सोच रहे होंगे कि हम जाएंगे NASA में, किसी एक कंप्यूटर पर बैठेंगे, चार यानी कि पचास सौ मूवी डाउनलोड कर लेंगे, दो सेकेंड में खत्म हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों। उनका नेटवर्क और हमारा नेटवर्क सेम नहीं है, बल्कि वहां पर जो नेटवर्क आपको मिलता है वो मिलता है दो पॉइंट के बीच में जो डाटा ट्रांसफर speed होता है वो होता है 91 गीगाबिट्स पर सेकेंड। ठीक है, तो दोस्तों फॉर एग्जांपल अगर बात कर लेते हैं यहाँ पर, देखिए अगर आप घर में जो है 50 एमबीपीएस या फिर 100 एमबीपीएस का connection लगा रखे हो और आप घुसे हो किसी थर्ड में, यानी कि बहुत थर्ड क्लास जो एक वेबसाइट है वहां पर आप घुसे हो, अब वहां पर जो है आपको speed देखने को नहीं मिल रहा, बल्कि आप 100 एमबीपीएस का जो है घर पे connection लगा रखे हो फिर भी। अब दोस्तों ऐसा क्यों होता है, देखिए मैं आपको बताता हूँ। ये जो है ना, आप जो सर्विस प्रोवाइड यानी कि जो सर्विस आप यूज कर रहे हैं उसके ऊपर डिपेंड रहता है कि आपका सर्विस जो है कितना अच्छा है कितना बेकार है, वो जो है आपके सर्विस के ऊपर डिपेंड रहता है speed, ना कि आपके connection के ऊपर। ठीक है, इतना ध्यान रखिए, it is fully dependent on the service which you are using. Okay, तो दोस्तों यहां पर कुछ ही सालों पहले जो है 2013 के बाद इनको NASA वाले को जो है वन टेरा बिट्स पर सेकेंड भी मिला था, लेकिन इन्होंने रिसर्च पेपर पर 2013 में जो मिला था वो इन्होंने फाइनल कर दिए थे कि हमारे दो पॉइंट के बीच में जो डाटा ट्रांसफर speed है वो है 91 गीगा बिट्स पर सेकेंड। अब दोस्तों ये क्या है, देखिए मैं आपको बताता हूँ। कभी-कभी जो है इनको बड़े-बड़े रिसर्च सेंटर को कनेक्ट करना होता है तभी ये नेटवर्क की जरूरत होता है, ओके। और कभी-कभी जो इनके पास बड़े-बड़े डाटा होता है उसको ट्रांसफर करने के लिए जो speed है ना वो speed जरूरत होता है। आप जो speed यानी कि आप जो नेटवर्क घर पर यूज करते हो वो, वो नेटवर्क वहां पर आपको नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ वो जो speed है आपको वो speed मिलेगा, लेकिन नेटवर्क सेम नहीं है, ठीक है। तो आप लोग जो internet पर काफी सारे ऐसी इमेजेस देखते हो, दो से तीन बार अगर internet पर इमेजेस देख लेते हो तो आप उस पर जो है झट से यकीन कर लेते हो कि हाँ जो भी internet पर है वो सही है। लेकिन दोस्तों internet पर जो फैला है 91 जीबी पर सेकंड, चलिए ये मान लेते कि सही है 91 जीबी पर सेकंड, लेकिन वो तो देखिए कि गीगा बाइट्स लिखा है, वहां पर गीगा बिट्स नहीं है। आज तक NASA ने खुद ये नहीं बताया कि हमारे पास जो है गीगा बाइट्स पर सेकेंड है, उन्होंने ये बताया रिसर्च पेपर में कि हमारे पास गीगा बिट्स पर सेकेंड होता है, ठीक है। तो एक गीगा बाइट्स मैंने जो है डिस्क्रिप्शन पर लिख दे दिया है।
एक गीगाबाइट जो होता है वो होता है एट गीगाबिट्स के बराबर और एक गीगाबिट्स जो होता है वो होता है 0.125 गीगाबाइट्स के बराबर।
तो उम्मीद है कि आपको यह समझ आया। तो दोस्तों अगर internet पर ऐसा कोई भी अगर वायरल होता है, कोई भी चीज़ अगर ऐसे आ, फैलता है तो आपको झट से यकीन नहीं करना है, आपको उसके ऊपर रिसर्च करना है, तब जाके आप यकीन कर लेना, ओके। अब देखिए फॉर एग्जांपल एक बात कर लेते हैं, आपके पास सपोज छः इंच, छः इंच डायमीटर का एक पाइप है और दूसरे साइड में 12 इंच डायमीटर का एक पाइप है। आप अगर 6 इंच डायमीटर पाइप में अगर 1 लीटर पानी डालोगे तो वो आसानी से चले जाएगा, और 12 इंच डायमीटर के अगर उस पर भी पानी डालोगे 1 लीटर तो वो, वो भी आसानी से चले जाएगा। लेकिन डिफरेंस क्या है इसमें, कुछ डिफरेंस है, हाँ डिफरेंस है, क्या है, वो जो पाइप का डायमीटर है वो डिफरेंस है, लेकिन वो जो पानी जा रहा है क्या उसमें कोई डिफरेंस है? नहीं डिफरेंस है। दोस्तों यही होता है, चाहे आप घर पे 50 एमबीपीएस क्यों ना लगा रखे हो, चाहे आप 100 एमबीपीएस क्यों ना लगा रखे हो, आपका जो सर्विस है वो कितना speed देता है इसके ऊपर डिपेंड रहता है। आपका जो सर्विस है जितना speed देता है उसी हिसाब से जो है चलेगा, और जो कि connection आप लगा रखे उसके हिसाब से नहीं चलेगा, ओके। तो सपोज आप 4K में वीडियो देखते हैं यूट्यूब पे, तो दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं कि मैं 4K में वीडियो देखूंगा 100 एमबीपीएस लगाकर, तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपका सर्विस अगर अच्छा है तो देख पाओगे, और वरना वो 100 एमबीपीएस भी काम नहीं करने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आए, और अगर हेल्पफुल लगा तो दोस्तों लाइक कर देना और शेयर करना। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। तो चलिए हम मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ।